आज हमने Diwali के नाश्ते के लिए Chorafali की पूरी बनाई है। ये एकदम टेस्टी और क्रिस्पी बनती है और एकदम झट से बन जाती है और इसे हम एयर टाइट कंटेनर में भर के पंद्रह से बीस दिन तक स्टोर भी कर सकते हैं। तो चलिए रेसिपी की शुरुआत करते हैं और बनाते हैं Chorafali की पूरी। दो सौ पचास ग्राम Chorafali का आटा लिया है, ये दो कप आटा है। Diwali के टाइम में मार्केट में Chorafali का आटा आसानी से मिल जाता है, तो हमने ये रेडीमेड आटा ही ले लिया है। आपको अगर ये Chorafali का आटा मार्केट में ना मिले तो आप घर में एक कप बेसन ले लीजिए और इसमें एक चौथाई कप उड़द दाल का आटा मिक्स करके Chorafali की पूरी बना सकते हैं। आटा गूंथने के लिए नमक वाला पानी बनाएंगे। पैन में आधी टीस्पून नमक डालेंगे। ये हमने खाने का सोडा लिया है, कुकिंग सोडा। इसे हम एक चुटकी जितना ही डालेंगे, एक पिंच कुकिंग सोडा। इसे हम थोड़ा भून लेते हैं लगातार चला के। गैस की फ्लेम हमने धीमी रखी है। धीमी आंच पे एक मिनट लगातार चला के इसे भून लिया है। एक तिहाई कप पानी डालेंगे।
एक तिहाई कप पानी मतलब अस्सी एम एल पानी लिया है।
पूरी को खस्ता बनाने के लिए एक टेबलस्पून तेल डालेंगे। पानी को बॉईल कर लेते हैं। पानी में एक उबाल आ गया है, गैस ऑफ कर देंगे और इसे रूम टेम्परेचर पर आ जाए तब तक इसे ठंडा कर लेते हैं। पानी ठंडा हो गया है तो इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। Chorafali के आटे में एक चौथाई टीस्पून हींग डालेंगे। आधे टीस्पून अजवाइन है, इसे हम थोड़ा हाथ से क्रश करके डालेंगे। मिक्स कर लेंगे।
नमक और कुकिंग सोडा डाल के हमने पानी उबाला था, ये डाल के हम आटा गूँथ लेते हैं।
पूरा पानी डाल देंगे। पानी हमें कम पड़ेगा तो इसी बाउल में हम एक चौथाई कप पानी, पचास एम एल पानी डाल देते हैं। ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर का पानी है। इसमें हल्दी डालना भूल गई हूँ तो एक पिंच हल्दी अंदर डाल देंगे। हमने जब हींग डाला तभी आप हल्दी डाल दीजिए। हल्दी पाउडर डालने से इसका कलर अच्छा आएगा। अभी इसे अच्छे से मिक्स करके आटा गूंथ लेंगे। Chorafali का आटा बहुत ही ज़्यादा चिपचिपा रहता है तो पहले से हमें पानी ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ही इसे गूंथना है। आटा हाथ में चिपकता बहुत है तो इसे इस, इस तरह से चम्मच की सहायता से निकाल लेंगे। बाउल में भी आटा चिपकता है तो इस तरह से चम्मच की सहायता से निकाल लेना है।
एक टीस्पून तेल डालेंगे और आटे को अच्छे से मस लेंगे। आटा हमें ज़्यादा सॉफ्ट नहीं रखना है, थोड़ा हार्ड रखना है। पहले हमने एक तिहाई कप पानी बॉईल किया था, वो डाला और बाद में हमने एक चौथाई कप पानी रूम टेम्परेचर का डाला है। पानी आटे की क्वालिटी के हिसाब से लगेगा, तो जितना पानी चाहिए उतना पानी आप डाल के आटा गूंथ सकते हैं। और एक टीस्पून तेल डालेंगे और एक मिनट आटे को अच्छी तरह से मसल लेंगे। दो मिनट तक आटे को अच्छे से मसल के हमने चिकना किया है। आप देख सकते हैं एकदम स्मूथ आटा बन गया है। इस तरह का आटा हमें बनाना है। आप देख सकते हैं ये ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं है और एकदम हार्ड भी नहीं है। आटे की एक बड़ी सी लोई तोड़ लेंगे इस तरह से और इस आटे के ऊपर हम ढक्कन लगा के रखेंगे, नहीं तो आटा जो है वो सूख जाएगा। इसे बेलने के लिए मैंने चावल का सूखा आटा लिया है, इसके अंदर लपेटेंगे। चावल का आटे में इसे ज़्यादा लपेटना नहीं है, एकदम थोड़ा सा आटा ऊपर लगना चाहिए इस तरह से, ताकि ये चिपके नहीं। इसे हम बेल लेंगे, रोटी की तरह ही इसे बेलना है। चावल का आटा हमें ज़्यादा नहीं लेना है, अगर ये चिपके तो हम इसके ऊपर थोड़ा सा ही आटा डालेंगे और नीचे भी एकदम थोड़ा सा आटा डालेंगे। इसी तरह से इसे मीडियम पतला बेल लेते हैं। हमने इसे मीडियम पतला बेल लिया है। आप देख सकते हैं जिस तरह से हम रोटी बेलते हैं उतना हम मीडियम पतला बेलना है। इसे हम चाकू की सहायता से थोड़ा कट लगा लेंगे ऊपर इस तरह से। पूरी कट करने के लिए एक वाटी हमने ले ली है। इसे हम चावल के आटे में इस तरह से थोड़ी कोट कर लेंगे ताकि पूरी कट करते टाइम ये वाटी के साथ चिपक नहीं जाए। इस तरह से कट कर लेंगे। इस तरह से कट कर लेते हैं। ये चिपके तो इसे वापस थोड़ा सा आटे में इस तरह से कोट कर लेंगे और फिर पूरी कट करेंगे। पूरी को हमने एक डिश में ले लिया है और ये बचा हुआ आटा इसे हम वापस मिक्स कर लेंगे और इसी के साथ में थोड़ा आटा मिला के वापस इसे बेलेंगे। इस तरह से वापस थोड़ा आटा मिला के बड़ी रोटी बेल के पूरी कट कर लेते हैं। इस तरह से हमने सभी पूरी बेल ली है। पूरी को हमने डिश पे रखा है, इसे हम कपड़े के ऊपर भी रख सकते हैं। इस तरह से पूरी को हम पाँच मिनट रेस्ट देंगे। पाँच मिनट के लिए इसे थोड़ी सुखा लेंगे। और जो पूरी हमने पहले बेली है इसे हम पहले फ्राई करेंगे। पूरी के ऊपर स्प्रिंकल करने के लिए एक मसाला बनाएंगे। दो टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर लेंगे, आधी टीस्पून काला नमक, ब्लैक सॉल्ट। मसाला अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले को अच्छे से मिक्स कर लिया है। तेल हमने गरम करने के लिए रख दिया है, ये गरम हो गया है। तेल हमें ज़्यादा गरम नहीं करना है, मीडियम गरम होना चाहिए। आप देख सकते हैं धीरे से ये ऊपर आ रहा है। अगर ज़्यादा गरम तेल करेंगे तो ये तेल में डालते ही जल जाएगी, एकदम लाल हो जाएगी। हमने जो पहले बेल के रखी है इस पूरी को हम फ्राई करेंगे। मीडियम फ्लेम पे इसे फ्राई करेंगे, पलट लेंगे। ज़्यादा इसे हमें लाल नहीं करनी है। इस तरह से थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए, लाइट ब्राउन, तभी इसे निकाल लेंगे। इस तरह से एक स्ट्रेनर में ले लेंगे इसे। और जब ये गर्म है तभी हमने जो ये मसाला बनाया है ये इसके ऊपर स्प्रिंकल करेंगे। गरम गरम पूरी के ऊपर ही हमें मसाला डालना है। इस तरह से सभी पूरी तैयार कर लेते हैं। इसी तरह से हम सारी पूरी को फ्राई कर लेते हैं। पूरी डालते ही इसे जल्दी जल्दी से पलटना है, नहीं तो ये जल जाएगी। और इसे तेज आंच पे फ्राई नहीं करना है। तेल अगर ज़्यादा गर्म है तो फ्लेम को लो कर लेना है। लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे फ्राई करना है। इस तरह से सारा तेल पूरी में से निकाल लेना है। तुरंत ही ऊपर मसाला छिड़कना है। इस तरह से हम सभी पूरी को फ्राई करके इस तरह से मसाला छिड़क के टिश्यू पेपर के ऊपर रखेंगे। इस पूरी को आप एयर टाइट कंटेनर में भर के पंद्रह से बीस दिन तक स्टोर कर सकते हैं। इसे हवा नहीं लगनी चाहिए, तो ये पूरी पंद्रह से बीस दिन बहुत ही अच्छी रहती है। Chorafali की पूरी हमने फ्राई करके रेडी कर ली है। ये एकदम टेस्टी और क्रिस्पी बनी है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। आप देख सकते हैं ये कितनी क्रिस्पी बनी है।
रेसिपी आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो मिलते हैं अगले और एक नए वीडियो के साथ में।